चलो अभी अपने क्वेश्चन नंबर टेन स्टार्ट करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर टेन तो क्वेश्चन नंबर टेन में क्या दे रखा है पहले मैं रीड कर रहा हूँ। The closing capital of रघुवीर, क्लोजिंग कैपिटल ऑफ रघुवीर वो दे रखी है हमको कितनी, एटी थाउजेंड रुपीज, अस्सी हजार रुपए, रुपए rupees eighty thousand closing capital दे रखी है। आगे सम के अंदर लिखा है इन विच, इन विच मतलब इसके अंदर ही, in which rupees twelve thousand five hundred drawing के है, इसके twelve thousand five hundred drawings of the current year, drawings of the current year. आगे लिखा है and profit of seventeen thousand eight hundred, and profit जो है, एंड उसका जो प्रॉफिट है वो रुपीज सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड है। कितना रुपए है? Seventeen thousand eight hundred. Clear सबको समझ में आया? आगे सम के अंदर लिखा है what will be the interest at six percentage. Sum के अंदर फाइंड क्या करना है वो अभी यहाँ पे दे रखा है, है ना। What, what will be interest, what will be the interest at six percentage per annum. उसका इंटरेस्ट कितना होगा अगर सिक्स परसेंटेज पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट गिना जाए तो वो इंटरेस्ट कितना होगा on, on the opening balance of the capital, opening balance of the capital. इतना सम के अंदर हमको देके रखा है क्वेश्चन मार्क के यहाँ पे। ओके, तो अभी सम को वापस मैं समझा देता हूँ कि क्लोजिंग कैपिटल रघुवीर की दे रखी है हमको अस्सी हजार रुपए, उसके अंदर बारह हजार पाँच सौ ड्रॉइंग के and seventeen thousand eight hundred current year का प्रॉफिट इंक्लूड है।
अब अगर सम के अंदर सिक्स परसेंटेज पर एनम के हिसाब से अगर इंटरेस्ट गिना जाता हो तो रघुवीर की ओपनिंग कैपिटल पे बोला। यहाँ पे देखो सम के अंदर कौन सी कैपिटल पे इंटरेस्ट गिनना वो यहाँ पे ध्यान रखो। सम के अंदर क्लियरली बोला है कौन सी बैलेंस पे गिनना है? Opening balance of the capital मतलब कैपिटल की जो ओपनिंग बैलेंस होगी ना, उस पे इंटरेस्ट गिनना है। और सम के अंदर हमको ओपनिंग कैपिटल दे के रखी नहीं है। सम के अंदर हमको यहाँ पे ओपनिंग कैपिटल दे के रखी नहीं है। तो कैसे करेंगे यहाँ पे ध्यान रखना। पहले तो ओपनिंग कैपिटल निकालनी पड़ेगी। क्या निकालनी पड़ेगी? ओपनिंग कैपिटल। अब ये आप मतलब अपने जब फाइनल अकाउंट 11 स्टैंडर्ड के पढ़े था, फाइनल अकाउंट जब हमने 11 स्टैंडर्ड का पढ़ा था, तब उसके अंदर एक बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड एक फॉर्मेट था कि ओपनिंग कैपिटल ओपनिंग कैपिटल के अंदर प्लस किया जाता, माइनस पहले किया करते थे अपने ड्राइंग, या तो पहले प्लस करो या माइनस, कोई
ओपनिंग। माइनस करेंगे सर।
प्रॉफिट क्या किया जाता उसमें माइनस किया जाता था। प्रॉफिट माइनस करने के बाद जो भी अमाउंट आती थी उसमें से अपने, उसमें से अपने at the end of the year drawings क्या करते थे, माइनस करते थे। तो लास्ट में जो हमको जो आंसर मिलता था वो अपना किसका होता था, क्लोजिंग कैपिटल, मतलब कुल क्लोजिंग बैलेंस या तो क्लोजिंग कैपिटल।
क्लोजिंग बैलेंस।
अब यहाँ पे सम के अंदर कौन सी इंफॉर्मेशन दे के रखी है,
सर प्रॉफिट माइनस है कि प्लस है?
ड्राइंग माइनस है। ओके, अब यहाँ पे देखो सम के अंदर, हाँ
प्रॉफिट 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 माइनस है या प्लस है?
प्रॉफिट प्लस होता है भाई, प्रॉफिट क्या होता है, प्लस होता है।
प्रॉफिट तो प्लस होगा ना।
तो सर आप आप माइनस बोल रहे थे।
अभी इस तरफ ध्यान, क्लोजिंग कैपिटल जो रघुवीर की है वो एटी थाउजेंड दे रखी है। कितनी दे रखी है हमको, तो क्लोजिंग कैपिटल के सामने मैंने कितना रखा, एटी थाउजेंड लिखा। सम के अंदर जो ड्रॉइंग है, ड्रॉइंग ड्रॉइंग जो है वो हमको दे के रखा है twelve thousand five hundred rupees, है ना। एंड प्रॉफिट है, प्रॉफिट जो हमको दे के रखा है सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड, सत्रह हजार आठ सौ। अब यहाँ पे, हाँ बोलो सर, हाँ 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 आओ दौड़ से मानते वांदे नहीं, हाँ हाँ।
सर सर चलो। तो अभी इतनी इंफॉर्मेशन दे रखी। अब सम के अंदर हमको सिक्स परसेंटेज जो इंटरेस्ट गिनना है ना, वो ओपनिंग कैपिटल पे गिनना है। तो हमको यहाँ पे ओपनिंग कैपिटल पहले तो फाइंड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे देखो, अपने देखो क्लोजिंग कैपिटल कितनी है? एटी थाउज़ेंड क्लोजिंग कैपिटल के अंदर से आ, मतलब हमने क्या किया हुआ है? ड्रॉइंग माइनस किया हुआ है। ड्रॉइंग क्या किया हुआ है? माइनस किया हुआ है। तो यहाँ पे मैं हाँ अंडरलाइन कर रहा हूँ ट्वेल्व थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड उसका मतलब हमने यहाँ पे यहाँ पे अपनी जो अमाउंट है वो ढूंढनी है पहले तो कि हमको प्रॉफिट प्लस करने के बाद कितनी अमाउंट आई थी? प्रॉफिट प्लस करने के बाद कितनी अमाउंट थी? तो वो दो तरीके से आप ढूंढ सकते हो। या तो ओपनिंग कैपिटल में आप 17,800 प्लस करो तो अमाउंट मिल जाएगी। और यहाँ पे देखो यहाँ पे कुछ अमाउंट थी लेकिन वो अभी हमको पता नहीं है। सपोज़ करो यहाँ पे हमारी अमाउंट है एक्स कितनी अमाउंट है एक्स अब एक्स में से हम 12,500 माइनस किया तो अपना आंसर आया 80,000 एक्स वैल्यू में से अपने 12,500 माइनस किया तो कितना आया 80,000 तो यहाँ पे मैं लिख के दिखाता हूँ देखो अगर हम x माइनस ट्वेल्व थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड करते हैं तो वैल्यू कितनी आ रही है? एटी थाउज़ेंड तो हमको अगर x की वैल्यू निकालनी है तो x इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? एटी थाउज़ेंड माइनस वाला इस तरफ़ आके क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा ट्वेल्व थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड तो अपना आंसर कितना हो जाएगा? नाइनटी टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड तो यहाँ पे x की जगह पे, x की जगह पे जो वैल्यू रखी जाएगी वो कितनी रखी जाएगी? ट्वेल्व थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड बारह हज़ार sorry ninety two thousand five hundred कितनी रखेंगे अपने? नाइनटी टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड अब यहाँ पे ओपनिंग कैपिटल कितनी है वो हमको पता नहीं है। तो सपोज़ करो हम ओपनिंग कैपिटल अपनी y है। ओपनिंग कैपिटल कितनी है? Y तो y के अंदर, y के अंदर हम 17,800 प्रॉफिट प्लस करें।
बंद करना हो गया।
Y के अंदर हम 17,800 अगर प्रॉफिट प्लस करें तो अपना जो आंसर है ना वो कितना आ रहा है? 92,500 आ रहा है। तो इसका मतलब y की वैल्यू कितनी हुई? तो y is equal to 92,500 minus 17,800 तो y की वैल्यू मतलब ओपनिंग कैपिटल हमको मिल जाएगी। ओपनिंग कैपिटल कितनी होगी वो अपने यहाँ पे अब कैलकुलेटर का भी यूज़ करना हो तो आप कर सकते हैं।
Eighty five thousand.
92,500 माइनस 17,800 तो अपना आंसर आएगा 74,700 तो उसका मतलब जो भी पार्टनर रघुवीर है उसकी ओपनिंग कैपिटल कितनी होगी? 74,700 तो यहाँ पे अब सम के अंदर आपको क्वेश्चन क्या निकालना था? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल तो यहाँ पे लिखते हैं अपने इंटरेस्ट ऑन।
Capital is equal to seventy four thousand seven hundred multiply by sum के अंदर रेट ऑफ़ इंटरेस्ट कितना बोला है? सिक्स परसेंटेज तो मल्टीप्लाई बाय हम क्या करेंगे? सिक्स परसेंटेज तो अपना जो आंसर आएगा, वो आप कैलकुलेटर में कर सकते हैं multiply by point six percentage तो अपना आंसर आएगा, वो आएगा four thousand four hundred eighty two कितना आएगा अपना? Four thousand four hundred eighty two clear ये सम समझ में आया?
Yes sir.
ओके चलो, अब बोलो।
सर सर ये डायरेक्ट नहीं कर सकते profit minus drawing
Profit minus drawing
minus drawing sir five thousand three hundred आएगा उसको सर एट एटी थाउजेंड से माइनस कर दे तो।
हाँ वो भी चले। है ना, वैसे भी कर सकते हैं, लेकिन प्रॉपर मेथड दिखानी पड़ेगी ना।
हम्म।
चलो, यहाँ पे क्लियर ये सब मिटा दो ना अभी।
यस।
Yes sir.
चलो, अभी लास्ट सम बाकी है छोटा सा, वो कर लेते हैं अपने। वो सम भी इजी है, कुछ हार्ड नहीं है। और क्वेश्चन नंबर अपना 11 अभी। तो क्वेश्चन नंबर 11 के अंदर क्या दे रखा है वो पहले रीड कर देता हूँ मैं, है ना? तो क्वेश्चन नंबर 11 में हमको ले दे रखा है A B C are the partner sharing profit and loss in equal proportion. तीन पार्टनर है यहाँ पे। एक क्वेश्चन नंबर 11 में बोला है कि ए बी सी तीन पार्टनर है, A B A B and C, ये तीन पार्टनर है। और ये तीनों पार्टनर है ना, वो सम के अंदर क्लियर बोला है इक्वल रेशियो में प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, वो खास ध्यान रखना। ये तीनों जो पार्टनर है वो कौन से रेशियो में प्रॉफिट शेयरिंग कर रहे हैं? इक्वल रेशियो के अंदर शेयरिंग कर रहे हैं। किसके अंदर? इक्वल रेशियो के अंदर शेयरिंग कर रहे हैं। आगे लिखा है their total capital four lakh forty thousand, सबकी मिला के टोटल रुपीस कैपिटल जो है, टोटल मतलब तीनों की मिला के फर्म की टोटल जो कैपिटल है, टोटल सबने मिला के चार लाख पचास हजार रुपए इन्वेस्ट किया है। कितना रुपए? Four lakh fifty thousand. आगे सम के अंदर देयर प्रोपोर्शन ऑफ कैपिटल, मतलब किसका कैपिटल का रेशियो दे रखा है। कैपिटल का जो रेशियो है वो सम के अंदर बोला है कैपिटल का रेशियो है one is to three is to two, one is to three is to two. तो सबका टोटल करें तो अपना आंसर कितना आएगा? One plus three four, four plus two six. कितना आंसर आएगा अपना? सिक्स आंसर आएगा। उसके बाद लिखा है फर्म पे interest on capital nine percentage. Interest on capital जो सम के अंदर है वो नाइन परसेंटेज दे रखा है पर एनम। एंड लिखा है partner C receive, partner C received rupees seventy three thousand five hundred, seventy three thousand five hundred included interest, including interest on capital. तो यहाँ पे फाइंड करना है what will be, what amount, what amount will be received by A and B. A और बी को कितना कितना मिलेगा वो हमको फाइंड करना है, है ना। ए और बी को कितना कितना मिलेगा वो फाइंड करना है। तो सबसे पहले क्वेश्चन में फिर से समझा देता हूँ। यहाँ पे ए, बी और सी तीन पार्टनर है, तीनों पार्टनर की कैपिटल दे रखी है हमको four lakh fifty thousand. Four lakh fifty thousand देने के बाद ऐसा बोला है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो है ना वो नाइन परसेंटेज गिनना है। कितना परसेंटेज गिनना है? नाइन परसेंटेज गिनना है। और उसके बाद सम के अंदर लिखा है कि सी को टोटल मिला के, सी को इंटरेस्ट के साथ seventy three thousand five hundred rupees मिल रहा है। तो ए और बी को ऐसे कितना रुपए मिल रहा होगा वो हमको सम के अंदर करके निकालना है। तो यहाँ पे सबसे पहले तीनों की कैपिटल अलग अलग कर लेते हैं, तीनों की कैपिटल कितनी कितनी है तो वो निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे सम के अंदर, फर्म के अंदर क्लियर बोल रहा है कि तीनों की जो कैपिटल है वो सबकी मिला के चार लाख पचास हजार है। कितनी है? चार लाख पचास हजार। और उन लोगों का रेशियो दे रखा है one is to three is to two, मतलब one plus three six, four, four plus two six हुआ। तो एक ही कैपिटल कितनी होगी? Four lakh fifty thousand multiply by one divide by six.
one lakh
तो एक ही जो कैपिटल होगी वो होगी सेवेंटी फाइव थाउजेंड। एक को कैपिटल कितनी है? Seventy five thousand rupees. B की कैपिटल कितनी होगी? Two lakh twenty five thousand, two lakh twenty five thousand. और सी की जो कैपिटल है, सी की कैपिटल की बात करें तो सी की कैपिटल कितनी होगी? रेशियो के हिसाब से निकालोगे तो आप एक लाख पचास हजार रुपया आएगा। कैसे? रेशियो आपको सम के अंदर देख ही रखा है और रेशियो में शेयरिंग आपको आता ही है। अब हम उसको निकालते हैं interest on capital.
तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल सम के अंदर बोला है हमको नाइन परसेंटेज कितना बोला है? नाइन परसेंटेज बोला है। तो पहले हम पहले बात करें किसकी? एक एक कैपिटल कितनी है? सेवेंटी फाइव थाउज़ेंड का नाइन परसेंटेज होता है rupees six thousand seven hundred and fifty. Okay और दूसरा जो पार्टनर है बी बी की जो कैपिटल है two lakh twenty five thousand का नाइन परसेंटेज करेंगे तो twenty thousand two hundred fifty आएगा। एंड तीसरा जो पार्टनर सी उसका हम उतना करेंगे तो कितना आएगा? Thirteen thousand five hundred. Net capital interest on capital plus उसको क्या मिलेगा, तीनों को क्या मिलेगा? बिज़नेस में से प्रॉफिट मिलेगा। और सबको कितना कितना प्रॉफिट मिल रहा है वो सम के अंदर दे के रखा नहीं है। सबको कितना कितना प्रॉफिट मिल रहा है वो सम के अंदर हमको यहाँ पे दे के रखा नहीं है। लेकिन एक चीज़ हमको दे के रखी है, सम के अंदर ऐसा बोला है कि सी को, कौन से पार्टनर को? सी की बात कर रहे हैं हम। किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पे? सी को इंक्लूडिंग इंटरेस्ट इंक्लूडिंग इंटरेस्ट उसको कितना रिसीव हो रहा है?
सी की।
वो सम के अंदर दे के रखा है। सेवेंटी थ्री थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड है ना? तो यहाँ पे सी के नीचे लिखेंगे हम। कहाँ पे लिखेंगे? सी के नीचे। टोटल कितना होगा? Seventy three thousand five hundred ये चीज़ सबको समझ में आई? चलो, अभी देखो सी को टोटल मिल रहा है सेवेंटी थ्री थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड उसमें से थर्टीन थाउज़ेंड तेरह हज़ार पाँच सौ इंटरेस्ट का है। तो उसका मतलब प्रॉफिट कितना होगा? उसका सिक्सटी थाउज़ेंड प्रॉफिट होगा। ये चीज़ सबको समझ में आई? बोलो, चलो अभी। सिक्सटी थाउज़ेंड प्रॉफिट सी का आया, वो समझ में आया सबको?
हाँ yes sir
Yes sir yes sir
okay दूसरा चीज़ सम के अंदर क्लियर बोला था कि तीनों पार्टनर का प्रॉफिट एंड लॉस का शेयरिंग रेशियो कौन सा था? इक्वल था। कौन सा था? इक्वल था। तो सी को सिक्सटी थाउज़ेंड मिल रहा है, उसका मतलब ये हुआ ए को भी कितना मिलता होगा?
equal. दूसरे को sixty
सिक्सटी थाउज़ेंड because of तीनों पार्टनर का जो प्रॉफिट लॉस शेयरिंग रेशियो क्या था?
sixty thousand
इक्वल था। अब इसको सिक्सटी थाउज़ेंड मिल रहा है तो बी को भी कितना मिल रहा होगा? सिक्सटी थाउज़ेंड क्योंकि तीनों का partner Profit sharing ratio क्या था?
sixty.
इक्वल था। समझ में आया कि नहीं आया? चलो, अभी इंटरेस्ट ऑन अब ए और बी को टोटल मिला के कितने मिलते हैं?
आया।
ए को six thousand seven hundred interest on capital sixty thousand net profit दोनों का टोटल करें तो sixty six thousand seven hundred fifty rupees मिलेगा। और बी का टोटल करेंगे तो कितना? बीस हज़ार दो सौ पचास प्लस सिक्सटी थाउज़ेंड अस्सी हज़ार दो सौ पचास रुपए मिलेंगे। क्लियर सबको समझ में आया? इसके अंदर किसी को कोई डाउट हो तो बोलो।
No sir.
श्योर तो ये वापस अपने the expert academy YouTube channel पे ये वीडियो अपलोड हो जाएगा, जो भी हमने सम किया, मैंने रिकॉर्ड किया है। अगर आप लोगों को बाद में भी होमवर्क करते टाइम न समझ में आए तो फिर से आप एक बार उसको रिवाइज करके देख सकते हैं। क्लियर ओके तो अभी वापस अपने कल मिलेंगे। इस चैप्टर के अंदर थोड़ा मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक बाकी है, वो करेंगे जो अपने फाइनल अकाउंट के अंदर इंपॉर्टेंट होगा। कल अपना टाइम टेबल लेक्चर का टाइम वो का वही है, उसके अंदर कोई चेंजेस नहीं है।